नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 12 मार्च 2024 दिन मंगलवार, फाल्गुन मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष है, द्वितीया तिथि रहेगी सुबह सात बजकर तेरह मिनट तक, फिर तृतीया तिथि शुरू हो जाएगी। रेवती नक्षत्र रहेगा रात को आठ बजकर उनतीस मिनट तक, फिर अश्विनी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मीन राशि में रहेंगे रात को आठ बजकर उनतीस मिनट तक, फिर मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य कुंभ राशि में विराजमान हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट तक। राहु काल का समय होगा दोपहर तीन बजकर उनतीस मिनट से शाम को चार बजकर उनसठ मिनट तक। दिशा शूल है उत्तर दिशा। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। नए कार्य की योजना बनेगी, पुरानी परेशानियों से छुटकारा मिलेगा, उन्नति के लिए नए सिरे से विचार करना होगा, भाग्य का सपोर्ट आपको प्राप्त होगा। करियर को आगे बढ़ाने का समय है। जो लोग बिजनेस करते हैं मेष राशि वाले, व्यापार में नया निवेश कर सकते हैं। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। वृष राशि, आपकी नेतृत्व क्षमता बढ़ेगी, समस्याओं को हल करने के रास्ते मिलेंगे। अपने खर्चों को कंट्रोल करना होगा। लोगों से मतभेद हो सकता है। प्रॉपर्टी से जुड़े काम बनेंगे। व्यापार में स्थिति सुधरेगी। जरूरी टिप, नेगेटिविटी से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। मिथुन राशि, करियर को लेकर नए सिरे से विचार करना होगा। योजना बनाकर काम करने से लाभ होगा। भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। अनजान लोगों से मुलाकात होगी। मन की चिंता दूर होगी। व्यापार में धन की प्राप्ति का योग है। जरूरी टिप, गुस्सा ना करें। शुभ रंग हरा। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। कर्क राशि, आज कोई अच्छी खबर मिलेगी। रिश्तेदारों से मतभेद दूर होंगे। करियर के क्षेत्र में फैसला जल्दबाजी में ना करें। पैसा बचाने का प्रयास करें। परिवार को और समय देना होगा। व्यापार में हानि हो सकती है, सावधान रहें। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं।
सिंह राशि, धन की स्थिति में सुधार होगा, मन की चिंता दूर होगी, रुके हुए काम बनेंगे, यात्रा से लाभ का योग है, आपका सम्मान और बढ़ेगा, व्यापार में स्थिति अनुकूल रहेगी। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग लाल। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। कन्या राशि, किसी से मतभेद हो सकता है, पैसा उधार देने से बचें। सेहत पर ध्यान देना होगा। नेगेटिव विचारों को अपने ऊपर हावी ना होने दें। हर काम सोच समझकर करना होगा। व्यापार में ध्यान देने का समय है। जरूरी टिप, कम बोलें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, हनुमान जी की आरती करें। अब वक्त है आपके सवाल का। हमें सवाल मिला है नितिन शर्मा का। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 7 जून उन्नीस सौ संतानवे, रात को दस बजकर पंद्रह मिनट, अमरावती महाराष्ट्र का जन्म है। इनका सवाल ये है कि ये बिजनेस करते हैं, लेकिन व्यापार में इस समय कर्ज बढ़ रहा है, कब कर्ज उतरेगा? नितिन जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी मकर लग्न की कुंडली है और मिथुन राशि है। आपका जन्म पुनर्वसु नक्षत्र के प्रथम चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है, जो दिसंबर 2010 से शुरू हुई है और दिसंबर 2029 तक रहेगी। और शनि की महादशा में मंगल की अंतर्दशा जून 2023 से अगस्त 2024 तक रहेगी। तो शनि की महादशा में मंगल की अंतर्दशा चल रही है। आइए, आपकी कुंडली क्या संकेत दे रही है। देखिए, अभी आपको सलाह यह है कि अभी कर्ज और ना लेने की कोशिश करें। अभी आपको कर्जा आपका कैसे चुकेगा उसका उपाय बताते हैं, लेकिन कर्जे को और बढ़ाने की कोशिश ना करें। जितना आपका बजट अलाउ करता है उसी में अपना काम करिए। कर्ज जो है आपका अभी से लेकर के और दिसंबर 2028 तक समाप्त हो जाएगा। आगे आने वाले दिनों में खास करके नवंबर 2025 से स्थिति अनुकूल होना शुरू होगी और फिर धीरे-धीरे आपका कर्ज घटता चला जाएगा। आपके लिए सलाह यह है कि भावनाओं में बहकर डिसीजन लेने से बचें। जो भी डिसीजन लेना अपने घर परिवार वालों की सलाह लेकर के ही बड़े फैसले करें तो अच्छा रहेगा। दूसरा, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। उपाय क्या करना है? पहला उपाय, प्रतिदिन भगवान गणेश जी की पूजा करिए, गणेश जी की आरती करिए। बुधवार के दिन गणेश मंदिर जाकर के गणेश जी को हरे दूब घास की माला अवश्य चढ़ाएं।
और नियमित रूप से कोशिश करें कि आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। मंगलवार और शनिवार के दिन हनुमान मंदिर जरूर जाएं और जो भी मन की इच्छा है हनुमान जी से प्रार्थना करिए। ये दो उपाय करना शुरू करिए। भगवान गणेश की कृपा से सारी बाधाएं दूर होंगी और हनुमान जी की कृपा से आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और आप अच्छे डिसीजन लेने में कामयाब होंगे। तुला राशि, योजना बनाकर जरूरी काम करें। धन की स्थिति बेहतर होगी। किसी काम को दूसरों के भरोसे ना छोड़ें। किसी से मतभेद ना बढ़ने दें। उधार लेन देन से बचने का समय है। व्यापार के क्षेत्र में सफलता आपको मिलेगी। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। वृश्चिक राशि, प्रॉपर्टी से संबंधित लाभ का योग है। भावनाओं में बहकर फैसला करने से बचें। काम करने का तरीका बदलेंगे तो लाभ होगा। अचानक धन लाभ के अवसर मिलेंगे। नकारात्मक सोच वाले लोगों से दूर रहें। व्यापार में बड़े निवेश से अभी बचें। जरूरी टिप, क्रोध से बचें। शुभ रंग सिंदूरी कलर। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें। धनु राशि, मां की टेंशन दूर होगी। माताजी को जो टेंशन है वो दूर होगी। मित्रों से किसी विषय पर चर्चा होगी। भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। विदेश से संबंधित काम बनेंगे। आपका मान यश बढ़ेगा। व्यापार में लाभ का समय चल रहा है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। मकर राशि, वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें। परिवार से सहयोग मिलेगा। किसी काम में ज्यादा आलस्य करने से नुकसान हो सकता है। आज किसी से उलझने से बचें। नेगेटिव विचारों को अपने ऊपर हावी ना होने दें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, हर काम सावधानी से करें। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, भगवान गणेश की आरती करें। कुंभ राशि, मानसिक तनाव दूर होगा। भाग्य का साथ मिलेगा। कुछ नया करने की योजना बनेगी। आपकी कार्यक्षमता बढ़ेगी। अहंकार का भाव ना बढ़ने दें। व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, गौ माता को हरा चारा खिलाएं।
मीन राशि, अपने खर्चों को कंट्रोल करें। मन में नेगेटिव विचारों को बढ़ने ना दें। किसी के साथ मतभेद हो सकता है। कहीं दूर से अच्छी खबर मिलेगी। किसी काम में आज आप व्यस्त रहेंगे। व्यापार से जुड़े खर्चे बढ़ेंगे। जरूरी टिप, गुस्से से बचें। शुभ रंग गोल्डन। उपाय, किसी गरीब को गुड़ का दान करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला साल बहुत शुभ हो।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।